Hello friends, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में बहुत ही खूबसूरत लटकन के साथ इस डिज़ाइन को क्रिएट करेंगे। तो पहले इस बॉर्डर को तैयार कर लेते हैं। इस बॉर्डर को तैयार करने के लिए नीचे के ओर हमने पेपर पेस्टिंग चिपका दी है आयरन के सहायता से। अब इसमें हम इसको लंबाई मेजरमेंट करेंगे। इसका लंबाई है 14.5 इंच, इसका चौड़ाई है 5 इंच। अब कुछ इस तरीके से इसको दूसरे साइड पलटना है और यहाँ पर थोड़ी सी मार्जिन छोड़ते हुए इसको थोड़ी सी फोल्ड करेंगे और यहाँ पर सीधा इसको स्टिचिंग कर लेनी है। तो फ्रेंड्स दोनों साइड ही हमें थोड़ी सी मार्जिन फोल्ड करेंगे यहाँ पर और इसको स्टिचिंग कर लेंगे। एक साइड हमारा कंप्लीट हो चुकी है, अब दूसरे साइड में भी इसको कंप्लीट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स देख ही सकते हैं बहुत ही सिंपल तरीके से हम इस डिज़ाइन को क्रिएट करेंगे, बहुत ही आसान तरीके से। अब यहाँ पर हमने नीचे की ओर धागा वगैरह या फिर नहीं खींच सकने के लिए यहाँ पर हम सिंपल सा लेस यूज़ कर रही हूँ। अगर आपका पास कोई सा भी डिज़ाइन का लेस है तो आप ऊपर पे भी इसको स्टिचिंग कर सकते हैं। तो एक साइड हमारा कंप्लीट हो चुकी है, अब दूसरे साइड को लेस को भी हम कंप्लीट कर लेते हैं। तो कुछ इस तरीके से इस खूबसूरत बॉर्डर को आप तैयार कर सकते हैं। बहुत ही कम समय के अंदर बहुत ही आसान तरीके से इस बॉर्डर को आप इजीली तैयार कर सकते हैं। अगर आप भी चाहते हैं कुछ इस तरीके से यूनिक डिज़ाइनर ब्लाउज को स्लीव्स बनाएंगे तो आप इस स्लीव्स को डेफिनेटली ट्राई कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमने डबल फोल्ड में इस फैब्रिक को ले ली है। इसको लंबाई है सत्रह इंच, इसको चौड़ाई है एट पॉइंट फाइव इंच। अब यहाँ से हमें थ्री पॉइंट पे एक निशान लगा देनी है। निशान लगाने के बाद कुछ इस तरीके से यहाँ पर हम पहले ड्रॉ कर लेते हैं। तो कुछ इस ड्रॉ करने के बाद नीचे की ओर से इसको मेजरमेंट करेंगे। यहाँ पर सेवन पॉइंट पे एक निशान लगाएंगे। अब निशान लगाने के बाद कुछ इस तरीके से इसको कटिंग कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए ऊपर के साइड हमारा कटिंग हो चुकी है। अब यहाँ पर छोटा सा कट लगा देंगे, मिडिल पॉइंट पे भी छोटा सा कट लगा देनी है। कट लगाने के बाद कुछ इस तरीके से यहाँ पर प्लेटेस डालते जाएंगे। जहाँ तक हमारा छोटा सा कट लगी हुई है वहाँ तक इस प्लेटेस को डालेंगे। तो चलिए फटाफट से इस प्लेटेस को कंप्लीट कर लेते हैं। अगर आप ज़्यादा लंबाई में फैब्रिक लेते हैं तो आपका प्लेटेस ज़्यादा होंगे। तो यहाँ पर हमने सत्रह इंच लंबाई ली है। तो फ्रेंड्स देख ही सकते हैं यहाँ तक हमारा छोटा सा कट लगाए हैं तो यहाँ तक इस प्लेटेस को डालेंगे। तो एक साइड का प्लेटेस जो है हमारा इजीली यहाँ पर बन चुकी है। अब यहाँ पर इसको स्टिचिंग कर लेते हैं। स्टिचिंग करने के बाद हर एक प्लेटेस जो है अच्छी तरीके से एक ही टाइप में यहाँ पर लग चुकी है। अब सेम प्रोसेस फॉलो करते हुए दूसरे साइड को प्लेटेस को भी चलिए फटाफट से कंप्लीट कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स एंड साइड में भी जहाँ तक छोटा सा कट आप देख सकते हैं यहाँ तक ही इस प्लेटेस को जो कट है तो यहाँ पर से ही हम लगाना है, क्योंकि जब भी आप दोनों साइड को जो प्लेटेस अगर सेम माप में लगाते हैं तो इसको मिलने के तरीका बहुत ही इजी होता है। इसीलिए हमने यहाँ पर नीचे के ओर से इसे हम यहाँ पर स्टिचिंग कर दी है। अब ऊपर वाला पार्ट को कुछ इस तरीके से तैयार करेंगे। तो फ्रेंड्स देख ही सकते हैं कुछ इस तरीके से इस प्लेटेस को यहाँ पर लगा दी है। अब ऊपर वाला जो प्लेटेस है उसको अच्छे तरीके से पहले सेट करेंगे, उसके बाद यहाँ पर इसको स्टिचिंग करेंगे। तो फ्रेंड्स देख ही सकते हैं दोनों साइड को प्लेटेस को भी हम कुछ इस तरीके से स्टिचिंग कर लेंगे। तो चलिए यहाँ पर जितना भी हमारा पास एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसे हम कट करके निकाल देते हैं। तो दोनों साइड को एक्स्ट्रा फैब्रिक हमने कट करके यहाँ से निकाल दी है। अब इस बॉर्डर को यहाँ पर इसको लगा देंगे। इस बॉर्डर को लगाएँगे कुछ इस तरीके से, थोड़ी सी अंदर के साइड मार्जिन छोड़ते हुए इस फैब्रिक को अंदर के साइड फोल्ड कर, अंदर के साइड थोड़ी सी यहाँ पर मार्जिन छोड़ देंगे और इसके ऊपर में हम इस बॉर्डर को अटैच कर लेंगे। तो फ्रेंड्स देख ही सकते हैं दोनों साइड को जो हमारा नीचे के ओर बॉर्डर और ऊपर को प्लेटेस दोनों ही लग चुकी है। अब इसमें डिज़ाइन क्रिएट करेंगे। डिज़ाइन क्रिएट करने के लिए यहाँ पर दो इंच चौड़ाई फैब्रिक ली है, जो कि कुछ इस तरीके से हमने डबल फोल्ड कर देंगे। डबल फोल्ड करने के बाद यहाँ पर सीधा इसको स्टिचिंग लगा देनी है। तो इस पट्टी हमने ज़्यादा ही ली है क्योंकि इस पट्टी में हम प्लेटेस डालने वाले हैं, इसलिए यहाँ पर आप ज़्यादा ही पट्टी को लंबाई जो है उसको लेना है। अगर आप दो लटकन लगाना चाहते हैं तो आपको कम फैब्रिक लेना होगा। अगर आप चार लटकन लगाना चाहते हैं तो आपको ज़्यादा फैब्रिक लेनी होंगे। तो कुछ इस तरीके से स्टिचिंग करने के बाद यहाँ पर बहुत ही छोटा छोटा हमने यहाँ पर प्लेटेस डाल दी है। तो कुछ इस तरीके से हर एक प्लेटेस को डालते जाएँगे और यहाँ पर जो हमने प्लेटेस डाली है बहुत ही छोटा प्लेटेस है, इसीलिए यहाँ पर थोड़ी सी समय लगेंगे। आप अगर ज़्यादा ही छोटा प्लेटेस यूज़ करते हैं तो इसको लुक जो है वो बहुत ही डेफिनेटली अच्छी आती है। और यहाँ पर आप भी कोशिश कीजिएगा छोटा छोटा प्लेटेस लगाने का। तो फ्रेंड्स देख ही सकते हैं यहाँ पर जो हमारा प्लेटेस है वो स्टिचिंग हो चुकी है। आप खुद देख सकते हैं कितना छोटा छोटा प्लेटेस हमने यहाँ पर लगाई है। अब इसमें हम लटकन को ऊपर वाला पार्ट तैयार करेंगे। तो यहाँ पर चार फोल्ड में हमने इस फैब्रिक को ले ली है और कुछ दो से ढाई इंच लंबाई में इसको कटिंग कर लेंगे। तो इसी तरीके से हमने कॉर्नर के साइड से फोल्ड कर दी है और इसको थोड़ी सी गोलाई देते हुए इसे कटिंग कर लेंगे। अब कटिंग करने के बाद देख ही सकते हैं चारों ही लटकन को लिए हमने यहाँ पर कट कर ली है। अब इस प्लेट्स को हम ऊपर के साइड रखेंगे और थोड़ी सी गोलाई शेप देते हुए यहाँ पर इसको कटिंग कर देंगे।
कटिंग करने के बाद इसको अच्छी तरीके से हर एक प्लेट, हर एक जो हमने लटकन बनाएँगे कुछ इस तरीके से ही इसको लगाना है। तो चलिए फटाफट से इसको कंप्लीट कर देते हैं। तो फ्रेंड्स अभी तक भी चैनल के सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल के सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर से प्रेस करना जब भी हम नए नए वीडियोस अपलोड करेंगे सबसे पहले मिले आपको। तो फ्रेंड्स देख ही सकते हैं यहाँ पर जो प्लेटेस है कुछ इस तरीके से इसको स्टिचिंग करते जाएँगे और इसको हम बाहर की तरफ़ निकलते हुए इसको स्टिचिंग करेंगे तो ये अच्छे तरीके से बैठ जाती है, कोई भी दिक्कत नहीं होता है। तो आप चाहो तो यहाँ पर लेस भी यूज़ कर सकते हैं, हमने यहाँ पर सिंपल से ही रखे हैं। अगर आपके पास लेस नहीं है तो आप सिंपल सा ही इस लटकन को बना सकते हैं। तो यहाँ पर हमने मार्केल वाली डोरी ले ली है। अगर आप खुद से बनाना चाहते हैं तो आप खुद से बना लीजिएगा डोरी को और यहाँ पर कुछ इस तरीके से अटैच कर लेनी है। अब इसको हम कटिंग कर लेते हैं। कटिंग करने के बाद इसको बाहर की तरफ़ खींचना है और ये काफ़ी अच्छी तरीके से बाहर की तरफ़ निकल जाती है। तो देख ही सकते हैं फ्रेंड्स कितना खूबसूरत सा लटकन बन के तैयार हो चुकी है। अब यहाँ पर थोड़ी सी यहाँ पर छोड़ देंगे डोरी के ऊपर वाला हिस्सा पे और इसको फिर से हम कुछ इस तरीके से ही स्टिचिंग कर लेते हैं। तो दोनों साइड को जो लटकन है वो इसी तरीके से स्टिचिंग हो चुकी है। तो एक साइड के लटकन हमने कंप्लीट कर दी है। अब दूसरे साइड को ले लिए हमने यहाँ पर डोरी मेज़रमेंट कर लेते हैं। तो कुछ इस तरीके से इस लटकन को हमने तैयार कर ली है। अब इसमें फ्लावर बनाएँगे। फ्लावर बनाने के लिए हमने जो लेटेस्ट वाला लेस बनाए थे उसी, उससे से ही इसको हम स्टिचिंग करना स्टार्ट करेंगे सुई धागा की मदद से और इसको खूबसूरत एक फ्लावर को शेप दे देंगे। तो कुछ इस तरीके से सुई धागा की मदद से पहले इसको स्टिचिंग कर लेते हैं। तो इसको स्टिचिंग कुछ इस तरीके से कंप्लीट हो चुकी है। अब स्टिचिंग कंप्लीट करने के बाद कुछ इस तरीके से इसको मिलवाएँगे और यहाँ पर इसको स्टिचिंग कर लेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स फटाफट से इन प्रोसेस को कंप्लीट कर लेते हैं और उसको बाद आप सभी को दिखाते हैं जो इस फ्लावर बनके तैयार हो चुकी है, कैसे इस फ्लावर को बनाए हैं। तो दोनों साइड को जो ज्वाइन करना था कुछ इस तरीके से सुई धागा की मदद से हमने ज्वाइन कर दी है। अब ज्वाइन करने के बाद कुछ इस तरीके से छोटा सा फ्लावर बनके तैयार हो चुकी है, जो कि फैब्रिक के मदद से आप बहुत ही इजी तरीके से कुछ इस तरीके खूबसूरत फ्लावर बना सकते हैं। अब फ्लावर बनाने के लिए कुछ इस तरीके से पहले इस लटकन को यहाँ पर चिपका देंगे। चिपकाने से पहले इस लटकन को हमने पहले अच्छे तरीके से स्टिचिंग कर लेंगे सुई धागा की मदद से। अब स्टिचिंग करने के बाद यहाँ पर हम मिडिल से ही इसको लगाना स्टार्ट करेंगे। मिडिल में इस डिज़ाइन जो है उसको हम अच्छी तरीके से सेट करेंगे और इसको स्टिचिंग कर लेंगे। अब स्टिचिंग करने के बाद कुछ इस तरीके से इस फ्लावर को यहाँ पर हम लगाएँगे। तो फ्रेंड्स देख ही सकते हैं कितना आसान तरीके से इस खूबसूरत डिज़ाइन को आप भी क्रिएट कर सकते हैं बहुत ही कम समय के अंदर।
तो देख ही सकते हैं फ्रेंड्स, फाइनली इस, इसको कंप्लीट कर लेंगे। और यहाँ पर जो आप मोती देख रही है, यहाँ पर हमने सबसे बड़ी वाली मोती लगा दी है, जो कि बड़ी वाली मोती लगाने के बाद जो ऊपर के फ्लावर है और इसका जो लुक है और भी बहुत ही ब्यूटीफुल आ रही है। तो फ्रेंड्स देख ही सकते हैं यहाँ पर इसको हमने कम्प्लीटली लगा दी है। अब लगाने के बाद यहाँ पर छोटा छोटा मोती भी चारों साइड स्टिचिंग कर लेंगे कुछ इस तरीके से। अब स्टिचिंग करने के बाद सुई धागा के मदद से इसको अच्छी तरीके से सेट कर लेंगे। सेट करने के बाद यहाँ पर इसको अच्छी तरीके से पक्का करते हुए स्टिचिंग कर लेंगे। देख ही सकते हैं इसका फाइनल लुक। वीडियो अगर पसंद है वीडियो के एक लाइक जरूर करना। Thanks for watching my videos.